मध्य प्रदेश के मौसम समाचार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर रोजाना मौसम अपडेट देखने को मिलेगा। वीडियो को शुरू करने से पहले आप कमेंट में अपने जिले का नाम जरूर लिखें ताकि आपके जिले का भी मौसम अपडेट हम दे सकें। वीडियो बहुत ज्यादा यूजफुल है तो अंत तक इसे जरूर देखें। चलिए जानते हैं मध्य प्रदेश के अलग अलग जिलों में किस तरीके का मौसम बना हुआ है। क्या मध्य प्रदेश में अभी आने वाले दिनों में तापमान में अंतर देखा जाएगा? क्या मध्य प्रदेश में काफी तेजी से ठंडा का माहौल देखने को मिलेगा या फिर गर्माहट बनी रहेगी? क्या मध्य प्रदेश में आने वाले दिनों में बारिश के आसार बन रहे हैं या फिर अभी बारिश नहीं होगी? ये सब हम जानेंगे, लेकिन सबसे पहले हम जानते हैं मध्य प्रदेश के अलग अलग जिलों का हाल, यानी कि अलग अलग जिलों में कहां पर कैसा तापमान देखा जा रहा है। तो आपको बता दें कि पाकिस्तान से आई हवाओं के कारण मध्य प्रदेश में चौबीस घंटे में तापमान में नरमी आ गई है, यानी कि कई इलाकों में रात का पारा चार डिग्री तक लुढ़क गया है। तापमान में कमी देखने को मिली है। वहीं बीते चौबीस घंटे के दौरान कुछ इलाकों में हल्की बारिश भी हुई है, जिसके कारण अगले दस दिन तक सुबह के समय हल्की सर्दी बनी रहेगी, लेकिन दिन के समय गर्मी पड़ने की संभावना बनी हुई है और ऐसे में तापमान में बढ़ोतरी जारी रहने की संभावना है। आपको बता दें कि एक पश्चिमी विक्षोभ उत्तरी पाकिस्तान के ऊपर एक चक्रवाती गतिविधि के रूप में ट्रफ के साथ सक्रिय है और अन्य पश्चिमी विक्षोभ पूर्वोत्तर अफगानिस्तान के आसपास सक्रिय है, जिसके चलते पश्चिमी मध्य प्रदेश और बांग्लादेश के ऊपर इसकी गतिविधियां सक्रिय हैं और इसी के चलते कई इलाकों में अलग अलग तरीके से तापमान में गिरावट देखी गई है। इसी के साथ आपको बता दें कि अट्ठाईस फरवरी को अगले पश्चिमी विक्षोभ की संभावना बनी हुई है, यानी कि इसके कारण हल्का मौसम में परिवर्तन होगा, लेकिन ज्यादा कुछ तापमान में अंतर देखा नहीं जाएगा। वहीं आपको बता दें कि बीते चौबीस घंटे में मध्य प्रदेश में पारे में गिरावट हुई है। छिंदवाड़ा, जबलपुर, सागर, बैतूल, शाजापुर, रायसेन में एक डिग्री से लेकर चार डिग्री सेल्सियस तक पारा लुढ़क गया है। सिर्फ भोपाल, गुना, राजगढ़, नौगांव और सीधी में रात का पारा करीब एक डिग्री तक चढ़ गया। इसके अलावा प्रदेश भर में तापमान में गिरावट दर्ज की गई है। वहीं बीते चौबीस घंटे के दौरान कुछ जिलों में हल्की बारिश भी रिकॉर्ड की गई है। आपको बता दें कि बालाघाट के बिरस, बेहर, मंडला के नैनपुर, सिवनी के धनोरा में एक एक इंच बारिश हुई। मलाजखंड, पाला, सिंगरौली के देवरा, सिटी, माड़ा, देवसर, सरई, शहडोल के जैतपुर, सोहागपुर, उमरिया के पाली, डिंडोरी और छतरपुर के खजुराहो में बारिश हुई है। यानी कि इन सभी इलाकों में बीते चौबीस घंटे के दौरान बारिश हुई है। वहीं अगर तापमान की अगर बात की जाए तो मंडला में न्यूनतम तापमान ग्यारह दशमलव पांच डिग्री सेल्सियस रहा, खजुराहो में बारह डिग्री सेल्सियस, उज्जैन में बारह डिग्री सेल्सियस, रीवा में बारह दशमलव दो डिग्री सेल्सियस तापमान रहा। आपको बता दें कि अभी सबसे कम तापमान मंडला में बना हुआ है, लेकिन प्रदेश के किसी भी हिस्से में दस डिग्री सेल्सियस से नीचे तापमान नहीं जा रहा है। इसके अलावा ज्यादा न्यूनतम तापमान की बात की जाए तो सबसे ज्यादा न्यूनतम तापमान सीधी में रहा, यहाँ पर अठारह डिग्री सेल्सियस तापमान रहा। दमोह में सोलह दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस तापमान रहा। इसके अलावा आपको बता दें कि होशंगाबाद में सोलह दशमलव पांच डिग्री सेल्सियस तापमान रहा। सतना में सोलह दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस न्यूनतम तापमान रहा। इंदौर की अगर बात की जाए तो यहाँ पर पंद्रह डिग्री सेल्सियस, जबलपुर में पंद्रह दशमलव चार और भोपाल में पंद्रह दशमलव पांच डिग्री सेल्सियस न्यूनतम तापमान रिकॉर्ड किया गया है। आपको बता दें कि सिंगरौली में ओले भी गिरे हैं, यानी कि ओलावृष्टि का दौर भी अभी मध्य प्रदेश में जारी दिख रहा है। आपको बता दें कि एक पश्चिमी विक्षोभ एक्टिव है जिसके चलते कुछ स्थानों पर बारिश हुई है। मौसम विभाग का कहना है कि रीवा, अनूपपुर, डिंडोरी जिलों में हल्की बारिश और गरज के साथ बारिश होने की संभावना है। सिंगरौली जिले में जमकर बारिश हुई है और ओले भी गिरे हैं। साथ ही साथ अब आने वाले चौबीस घंटे के अंदर रीवा संभाग, अनूपपुर, डिंडोरी जिलों में हल्की बारिश होने की संभावना है। रीवा संभाग में गरज चमक के साथ बिजली गिरने की भी संभावना है और यहां पर सोलह किलोमीटर की रफ्तार से हवाएं भी चल सकती हैं, यानी कि हवाएं भी तेज चलेंगी और साथ ही साथ ओलावृष्टि और बारिश का असर जो है वो देखा जाएगा। बाकी सभी जिलों में मौसम पहले की तरह सामान्य रहेगा। हर दिन मौसम से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही वीडियो को लाइक कर हमें सपोर्ट करें। धन्यवाद।